किसान गायों नमस्कार मैं पुनिश्ची सौधिया, किसान गायों आज की इस वीडियो में हम टाटा कंपनी की रेली गोल्ड के वारे में कम्प्लीट जानकरी लेने वाले हैं, देखिए बहुत ही पावर्फुर प्रोडेक्ट है, यदि आपको अपनी फसलों में अच्छी ग् मिलते हैं, तो यह बहुत ही अच्छा है, हमारी फसलों में यूज करने के लिए, तो आज की स्वीडियो में टाटा रेली गोल्ड के वारे में कम्प्लीट जानकरी लेने वाले हैं, कि इसको कैसे उप्योग करना है, इसके अंदर होता क्या-क्या है, कैसे काम करता है, क्या इ इसके अंदर होता है, माइकोराइजा, माइकोराइजा के बारे माइधी आप डिटेल में जाना चाहते हैं, तो वीडियो हमारे चैनल पर मौजूद है, जिसका लिंक माई बटन में भी दे दूँगा, तो आप इस वीडियो के देखने के बाद वो उस पर जाकर देख सकते ह हमारे फसलो के अंदर, तो कैसे काम करता है, पहले हम यदि बात करें माइकोराइजा, तो माइकोराइजा क्या काम करता है, कि हमारी फसलो में जो फास्पोरस अप्टेक है, उसको बढ़ा देता है, उसके सासत और भी बहुत सारी न्यूट्रिशन को प्लांट के अंदर बढ यह आपके अपक्र में महुत करनें निवात है कि हमारी फॉस लोगों की जो हमारी है जड़ों को जो भी हमारे व्यांद से बचाने का काम करता है यानि से सेंख रखता है जो माईपराईजा होता है तो बहुत भेनिफिहल है हमारी पाक के अंदर राक कहते होता है है हूंिक यह जानते हैं। हमेरी चैनल यह मईधपूर भी का निवाता है हमारी फसलो के अंदर दीज को अनुटिटीस हां है उसको बढ़ дости पर भी हमारी channel है उसपे detail वीडियो है तो अगर humic acid आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो यह यह i-button में जो link है आप इस पर जाकर करके देख सकते हैं इस वीडियो के बाद में उसके साथ साथ इसमें seaweed extract होता है seaweed extract के आप जानते हैं कि ये भी बहुत powerful होता है हमारी फसलों के लिए इसके अंदर बहुत सारे जो hormones होते हैं वो पाई जाते हैं जो फसलों की growth में होते हैं उसके सास्दों बहुत सारे पोसकत होते हैं जो हमारी फसलों की बढ़वार में उसको बनाए रखने में इसकी ग्रोथ को टेज करने में फूल और फल की संख्या bढ़ाने में मेहतपुर्भू मी का निवाते हैं उसके सासा इसमें आमिनो एसिट्स होता है amino acids के बारे में आप जानते हैं कि प्रोटीन निर्वान में साहिव होता है तो पौधे में अधिक प्रोटीन बन पाता है जिससे पौधे जो हैं हमारे अच्छे ग्रो करते हैं जो फसले हों हमें बहुत अच्छी देखने को मिलती है और भी इसमें बहुत सारी तरह की चीज़े होती हैं जो आप स्कीन में देख सकते हैं इसकीन सॉर्ट में डाल देता हूं तो यह सब चीज़ें इसके अंदर पाई जाती है जो बेहती बेनिफीचल होती हैं हमारे फसलो के लिए तो यदि हम बात करें कि टाटा रेली गोल्ड के उप्योग से हमारी फसलो में क्या-क्या बेनिफीट्स यानि की क्या-क्या लाव देखने को मिलते हैं तो देखिए एक तो जड़ो का विकास है रूट का विकास हो बहुत तेजी से होता है और फसलो जो नूट्रिशन अप्टेक वह बढ़ जाता है और भी पोशक्ता को उप्टेक बढ़ जाता है उसके साथ यह फसलो को जो रोग है कीट है क्योंकि जो फसलो की इम्मुनिटी पावर जो है वो बूस्ट हो जाती है जिससे फसलो का जो defense mechanism वो improve होता है यानि कि रोगों से या कीटों से लड़ने की जो छमता है वो विक्सित हो जाती है हमारी फसलो के अंदर जिससे रोग कीट कम देखने को मिलते हैं उसके साथ साथ हमारी फसलो की जड़े हैं उनको रोगों से बचाता है यानि कि soil bond जो भी fungus है हमारी बूमी के अंदर उससे बचाए रखता है जिससे विल्ट की समस्य टैंपिंग और की समस्य अपनी जादा देखने को नहीं मिलती है तो और इसके अंदर हार्मोंस होते हैं जो हमारे पौदे के विकास में साहिब होते हैं पौदे के बढ़वारे तेजी से होती है पौ है क्योंकि इसके इसमें बहुत तरह की जो माइकुराइजा है हिमिक एसीड है सीवीड एकस्टेक्ट है अबीनो एसीड से तो बहुत पावरफुल चीजे हैं जो हमें अपनी फसलों के अंदर जो बहुत ही अच्छा रिजट देती हैं तो हमें इसका उप्योग करना हैं उसके साथ साथ जो हमारी फलो वाले पौदे हैं उनमें आप जैसे अनार में पपीता में या सिट्रिस जो फल होते हैं निकी खटे फल जो होते हैं उनके अंदर आप उप्योग कर सकते हैं तो सबी फसलों के अंदर हम इसका उप्योग कर सकते हैं देखिए यह जो आता ह करना होता है जो दानेदार होता है तो उसकी 4 kg मात्रा को हमें एक एकड़ के फसल में बोवाई के समय अच्छे से डाल देना होता है एक एकड़ खेत में अंतिम जुटाई के समय उसके बाद खेत की जुटाई करके आपको जो भी फसल लगाना नहीं उसको लगा देना होता है तो जो 4 kg की ग्रेनवल वाली की दानेदार फॉन में आता है उसकी कीमत आता है लगबग 900 रुपे ऎती है यांनि कि एक एकड़ का ग्राइज है वह 700 रूपे पढ़ता है दूसरा है पगरवी में पटता है तो उसकी खेट के अंदर आप ड्रिंज कर सकते हैं या जरी चला सकते हैं पानी के अंदर आप फ्लो मेथड से चाहिए करते हैं तो उसके साथ चला सकते हैं 100 ग्राम मात्रा को तो उसकी जो कीमा दाजी 600 रुपया तो देखिए हमें यदि आप बुवाई के समय यूज कर रहे हैं किसी भ करते हैं कि आपकी फसल की जो कितने दिनों में आती है माली जिए हो चार से लेके 5000 महीन के अंदर-अदर सकते हैं और यदि आपकी जो फसल कि यानि वह 6-12 महीने ने जाके अदर तयार होती है उसके भीच में आपका यानिकी है 12 महिने के तक वो पक कर तयार होती है तो उसमें आप 2 बार डाल सकते हैं एक बार बुभाई के समय दूसरी बार आप ड्रेंच कर सकते हैं जो पाउडर काता है तो इसके बहुत अच्छे रिजल्ट हमें देखने को मिलते हैं इस तरीके से आप जो टाटा का रेली गोल्ड है उसको अपने फस्लों के अंदर उप्योग कर सकते हैं बहुती जवर्जस्ट फायदा आपको देखने को मिलेंगे अपना ख्यार रखेगा धन्यवाद